Hello friends friends Sushant Singh Rajput case में मैंने आपको बहुत बार बताया है कि इस केस में जो एविडेंस थे उन सब एविडेंस को मिटाया गया था और ये सब कुछ जानबूझकर किया गया था और उस लोकेशन को एक पिकनिक स्पॉट बनाया गया था। तो फ्रेंड्स, अभी अगर सीबीआई को जीतना है, उनको सुशांत सिंह राजपूत को जस्टिस दिलाना है, तो उनको सब्सटैंशियल एविडेंस के ऊपर डिपेंड रहना पड़ेगा और इतना ही नहीं बल्कि आई विटनेस के ऊपर भी कॉन्सेंट्रेट करना पड़ेगा। और यही सब चीज़ें बीजेपी के लीडर और एमपी सुब्रमण्यम स्वामी जी अपने ट्वीट में बता रहे हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताता हूं कि स्वामी जी ने अपने ट्वीट में क्या लिखा है। तो वो कहते हैं कि there was systematic destruction in the evidence, so this requires painstaking reconstruction. Since SSR was cremated next day, toughest is the re-evaluation of the Cooper Hospital's report. So circumstantial evidence obtained by CBI and confessions got have to fill the gap. इसका मतलब है कि स्वामी जी कहना चाहते हैं कि जो कुछ भी किया और जो कुछ भी एविडेंस थे उनको बड़े ही प्लानिंग से साफ कर दिया गया था और इसी कारण से सीबीआई को सबूत इकट्ठा करने में बहुत मेहनत लगेगी और ये करना बहुत ही कठिन जॉब होगा। आगे वे कहते हैं कि सुशांत को दूसरे ही दिन जल्दी से जल्दी क्रीमेट कर दिया गया था, इसी कारण से जो कूपर हॉस्पिटल की रिपोर्ट है उसे जांच करना बहुत ही कठिन होगा और इसी कारण से सीबीआई को सब्सटैंशियल एविडेंस और आई विटनेस उनके ऊपर डिपेंड रहना पड़ेगा, उनसे खोज करनी पड़ेगी, उनसे पूछताछ करनी पड़ेगी इस केस को सॉल्व करने के लिए। तो फ्रेंड्स, ये बात उन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बोली है और बहुत सारे एक्सपर्ट्स का भी यही मानना है, क्योंकि सर्कमस्टेंशियल एविडेंस ही इस केस में बहुत महत्वपूर्ण है और सीबीआई अगर इसके पीछे पड़े तो ही सुशांत सिंह राजपूत केस सॉल्व होगा। तो फ्रेंड्स, आप क्या क्या कहना है ज़रूर लिख दीजिए कमेंट बॉक्स में। तब तक के लिए धन्यवाद और बाय बाय।